Welcome back guys, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel digital Sahayata पर। तो साथियों, आज का ये वीडियो pm awas yojana ग्रामीण के उन लाभार्थियों के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है जो लाभार्थी pm awas yojana ग्रामीण के अंतर्गत 2023-24 के तहत इस योजना का लाभ लेना चाहते हैं। और साथियों, आपको इस योजना के बारे में काफ़ी ज़्यादा नॉलेज नहीं है, आप जानना चाहते हैं कि किस तरीके से आप इस योजना का जो आवेदन फॉर्म है उसे प्राप्त कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों, आप अपने डॉक्यूमेंट के साथ कहां पर इसका जो आवेदन है वो दे सकते हैं। आवेदन देने के बाद जो सूची ऑफलाइन तैयार होती है वो आपको कहां पर मिलेगी। उसके बाद ऑफलाइन सूची के आधार पर लाभार्थियों का वेरिफिकेशन होगा, फिर आपका नाम आवास योजना ग्रामीण के पोर्टल पर ऐड किया जाएगा। तो साथियों, वीडियो में आप लोगों को पूरी ए टू जेड प्रक्रिया बताऊंगा स्टेप बाय स्टेप, तो वीडियो में एंड तक बने रहिएगा। इस वीडियो को देखने के बाद जितने भी नए लाभार्थी हैं जो इस योजना का लाभ दो हज़ार तेईस चौबीस के अंतर्गत लेना चाहते हैं, आप सभी का जो सवाल है दोस्तों वो खत्म हो जाएगा और आसानी से आप इस योजना के लिए आवेदन दे सकेंगे और इस योजना का लाभ आपको आसानी से मिल सकेगा। तो चलिए साथियों, वीडियो को शुरू करते हैं। उससे पहले आप सभी से रिक्वेस्ट करते हैं, अगर हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले, ताकि इस प्रकार के कोई भी वीडियो हम कभी भी अपलोड करें तो सबसे पहले जानकारी आपको मिल सके। साथियों, सबसे पहले मैं आप लोग को यहाँ पर स्टेप बाय स्टेप जो प्रोसेस है वो बता देता हूँ। जो फॉर्म है वो आपको कहाँ पर मिलेगा, उसके बाद आपको जो फॉर्म है वो कहाँ पर सबमिट करना होगा। दोस्तों, pm awas yojana ग्रामीण 2023-24 के अंतर्गत जो रजिस्ट्रेशन फॉर्म होती है लाभार्थियों का, वो आपको किसी भी प्रज्ञा केंद्र, जिसे सीएससी सेंटर के नाम से जाना जाता है, वहां पर आप प्राप्त कर सकते हैं। या फिर दोस्तों, अगर आपको आपके नज़दीकी सीएससी सेंटर के अंदर ये जो फॉर्म है वो उपलब्ध नहीं होती है तो दोस्तों आप यह फॉर्म जो है ब्लॉक कार्यालय में जाकर भी प्राप्त कर सकते हैं। वहाँ पर ग्रामीण विकास मंत्रालय के जो भी अधिकारी होंगे pm awas yojana ग्रामीण से संबंधित, आप उनके पास से जो फॉर्म है उसे प्राप्त कर सकते हैं। फॉर्म को लेने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है, उसके अंदर जितने भी स्टेप्स होते हैं उसे फिलअप कर लेना है। उसके बाद आवश्यक जो दस्तावेज होते हैं दोस्तों आपको उसमें सबमिट कर देना है। आवश्यक दस्तावेज राज्य के आधार पर होती है कि कौन कौन से राज्यों में कौन कौन से दस्तावेज मांगे जा रहे हैं। दोस्तों, इसकी जानकारी आप अपने ग्राम पंचायत के मुखिया से भी ले सकते हैं, या फिर जहां पर आप फॉर्म को कलेक्ट कर रहे हैं अपने प्रखंड कार्यालय के pm awas yojana ग्रामीण के अधिकारी के पास, वहाँ पर भी आप इससे संबंधित जानकारी ले सकते हैं। यहाँ पर दोस्तों मैं आप लोगों को कुछ जानकारी देना चाहूँगा कि कौन कौन से दस्तावेज आप सभी को इस योजना के जो कॉन्सेंट फॉर्म होती है दोस्तों उसके साथ अटैच करने होते हैं। दोस्तों, आप जिस जगह पर घर बनाना चाहते हैं उस जगह की जो दस्तावेज है वो आपको सबमिट करने होंगे। उसके बाद आपको अपना बैंक खाता विवरण ऐड करना होगा, अपना राशन कार्ड, अगर आपके पास राशन कार्ड है तो आप राशन कार्ड ऐड कीजिए, अपने नरेगा जॉब कार्ड की जो छाया प्रति है उसे भी ऐड कीजिए, आधार कार्ड, बैंक खाता विवरण तो आपको ऐड करना ही होगा, और आपका बैंक खाता जो है डीबीटी जो है लिंक होना चाहिए और आधार सीडिंग होनी चाहिए आपके बैंक खाते के अंदर। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर मैं आप लोग को और भी जो डिटेल्स होती है वो बताना चाहूँगा। आपको अपनी फ़ोटो सबमिट करनी होगी जो फॉर्म होती है उसके साथ। दोस्तों ये सारे डिटेल्स हो गए कि आपको जो कॉन्सेंट फॉर्म होती है उसमें कौन कौन से दस्तावेज सबमिट करने होते हैं। कॉन्सेंट फॉर्म को फिलअप करने के बाद दस्तावेज को आप जैसे ही अटैच करेंगे अपने ग्राम पंचायत के मुखिया और जो पंचायत सचिव होते हैं साथियों उससे वेरीफाई करा लेना है। फॉर्म को वेरीफाई करते हुए दोस्तों आपको अपने प्रखंड कार्यालय में जाके सबमिट करना होगा। प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण के जो भी कार्यालय होंगे वहां पर आपको मिल जाएगा, जहां पर फॉर्म का आवेदन लिया जा रहा है। दोस्तों भारत के अंतर्गत सभी राज्यों में आवेदन नए आवेदन लिए जा रहे हैं जिसमें लाभार्थियों का पंजीकरण करने के लिए। दोस्तों जैसे आप अपना आवेदन फॉर्म को सबमिट कर देते हैं उसके कुछ दिनों के बाद ऑफलाइन जो सूची है वो प्रखंड स्तर पर तैयार होती है और उसके बाद लाभार्थी का वेरिफिकेशन होता है। जब दोस्तों लाभ सूची तैयार होकर पब्लिश होती है तो दोस्तों आपके ग्राम पंचायत के मुखिया द्वारा आपको जानकारी दी जाती है कि आपको कब जो है वेरिफिकेशन के लिए दस्तावेज लेकर जाना होगा। जब आप वेरिफिकेशन में जाते हैं तो उस समय आपने जो भी डॉक्यूमेंट फॉर्म को सबमिट करते समय अटैच किया था, सारे डॉक्यूमेंट्स आपको फिर से ले जाने होते हैं और जो अधिकारी होते हैं वो वेरिफिकेशन के लिए आपके पंचायत के अंदर आते हैं। वहाँ पर अगर आ, सभी प्रकार के दस्तावेज और आप एक योग्य लाभुक होते हैं तो दोस्तों आपका नाम जो है एक्सेप्ट कर लिया जाता है। अगर आप एक अयोग्य लाभुक हैं, आपका ऑलरेडी जो है पक्का मकान है, तो साथियों आपको जो है रिजेक्ट कर दिया जाता है। जैसे ही आप अप्रूव होते हैं तो दोस्तों आपका नाम pm awas yojana ग्रामीण के पोर्टल पर रजिस्टर्ड करने के लिए तैयार हो जाता है और कुछ ही दिनों के बाद का नाम है वो पोर्टल पर ऐड हो जाता है। दोस्तों वीडियो में मैं आप लोगों को एग्जाम्पल के तौर पर बताऊंगा कि लाभार्थी का जो पंजीकरण है वो pm awas yojana ग्रामीण के पोर्टल पर किस तरीके से होता है। तो दोस्तों देख सकते हैं यह pm awas yojana ग्रामीण का जो रजिस्ट्रेशन पोर्टल है दोस्तों उसकी जो डेमो फॉर्मेट है, जिसमें सबसे पहले लाभार्थी का डिटेल जो है पर्सनल डिटेल यहाँ पर फिलअप किया जाता है। उसके बाद दोस्तों जो बैंक अकाउंट डिटेल्स है दोस्तों उसे यहाँ पर सबमिट की जाती है। कन्वर्जेंस डिटेल्स के अंतर्गत नरेगा जॉब कार्ड नंबर, उसके बाद दोस्तों जो एसबीएम यानी कि स्वच्छ भारत मिशन की जो सदस्यता संख्या है दोस्तों वो आपको यहाँ पर फिलअप करना होता है। उसके बाद दोस्तों जो कॉन्सर्न ऑफिस से संबंधित डिटेल्स होते हैं वो अधिकारियों द्वारा यहाँ पर आपका फिलअप किया जाता है। और नेक्स्ट स्टेप के अंतर्गत दोस्तों यहाँ पर मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा, देख सकते हैं पर्सनल डिटेल्स होती है, देख सकते हैं कुछ इस प्रकार के डिटेल्स, जिसमें सबसे पहले तो आपका स्टेट, डिस्ट्रिक्ट सारे कुछ सिलेक्टेड होते हैं, पंचायत का नाम, सोशल कैटेगरी, उसके बाद दोस्तों selected house hold, religions, gender, उसके बाद दोस्तों काफ़ी सारे ऑप्शंस आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर मैं आप लोगों को दिखाना चाहूँगा लाभार्थी का जो PMAYD होता है दोस्तों वो तैयार की जाती है और फिर उसका जो प्रायोरिटी लिस्ट होती है दोस्तों वो बनाई जाती है। प्रायोरिटी के आधार पर ही लाभार्थियों को जो है इस योजना का लाभ दिया जाता है। दोस्तों प्रायोरिटी वो चीज़ होती है जिसमें मान सकते हैं कि आपके पंचायत के अंतर्गत अगर 10 लाभार्थियों को आवास किसी फाइनेंशियल ईयर के अंतर्गत दिया जाना है, लेकिन जो लाभार्थी पंजीकृत है उनकी संख्या 50 से ज़्यादा है, तो दोस्तों ये जो प्रायोरिटी नंबर होते हैं दोस्तों उसी के आधार पर एक से दस नंबर के अंदर जिन लाभार्थियों का प्रायोरिटी नंबर होगा उन्हें सबसे पहले इस योजना का लाभ दिया जाएगा। प्रायोरिटी दोस्तों जो कैटेगरी होती है उसके आधार पर तैयार की जाती है। उसके बाद और भी जो डिटेल्स होते हैं देख सकते हैं कुछ इस प्रकार से सबमिट की जाती है, बैंक अकाउंट डिटेल से लेकर सभी प्रकार के डिटेल्स। तो दोस्तों ये थी प्रक्रिया पीएम आवास योजना ग्रामीण के अंतर्गत आज किस तरीके से आप जो है फॉर्म को कलेक्ट करके पीएम आवास योजना ग्रामीण का लाभ लेने के लिए फॉर्म को सबमिट कर सकते हैं। और सबमिट करने के बाद जैसे ही आपका नाम पोर्टल पर अपलोड हो जाता है तो दोस्तों अलॉटमेंट जारी होने के कुछ ही दिनों के बाद आपके खाते में पैसे क्रेडिट हो जाते हैं पहली किस्त के तहत। तो साथियों अगर जानकारी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें और इस प्रकार के और भी अपडेट्स पाने के लिए हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।